Hello friends, welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, जो मेरी पिछली वीडियो थी उस वीडियो में मैंने आप लोगों को सिखाया था कि कैसे परफेक्ट आउटलाइन ड्रॉ करते हैं ग्रिड मेथड का यूज़ करके। तो उस वीडियो में हमने एक एप्लीकेशन को यूज़ किया था, उस एप्लीकेशन से मदद से हमने ग्रिड को बनाया था। लेकिन जो ये वीडियो है, इस वीडियो में हम बिना एप्लीकेशन को यूज़ किए ग्रिड मेथड से एक परफेक्ट आउटलाइन ड्रॉ करना मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा कि जिस फ़ोटो का आप आउटलाइन बनाना चाहते हैं उस फ़ोटो का प्रिंट निकालना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये प्रिंट निकाला है। फ्रेंड्स, ये A4 size का प्रिंट है ब्लैक एंड वाइट में। अब मैं इसको क्या करूँगा कि जो मेरा ड्राइंग पेपर है उसको और प्रिंट पेपर को मैच करके जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है प्रिंट पेपर का उसको मैं कट कर दूँगा। देख लो फ्रेंड्स, दोनों ही पेपर बराबर हो चुके हैं। अब मैं ड्राइंग पेपर को रखता हूँ साइड में और इस प्रिंट पेपर के ऊपर बनाते हैं ग्रिड। तो ग्रिड बनाने के लिए मैं यहाँ पर रेड पेन का यूज़ करूँगा। रेड पेन का मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जो मैं मार्किंग कर रहा हूँ वीडियो में साफ साफ दिखाई दे। यहाँ पर मैं 1.5 सेंटीमीटर की मार्किंग करूँगा। मार्किंग हो जाने के बाद जो भी आमने सामने वाले पॉइंट हैं उनको मैं मिलाऊंगा। ग्रिड बन चुकी है गाइस। अब मैं यहाँ पर मार्क करूँगा, इस ऊपर की साइड पहले मैं मार्क करूँगा, फिर इस साइड में। इस प्रिंट पेपर के ऊपर ग्रिड बन चुकी है गाइस। अब बारी है ड्राइंग पेपर के ऊपर बनाने की। जैसे आपने प्रिंट पेपर के ऊपर ग्रिड बनाई है वैसे ही आपको इस ड्राइंग पेपर के ऊपर बनानी होगी। इस ड्राइंग पेपर के ऊपर ग्रिड बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा इस मैकेनिकल पेंसिल का। इसमें HB की लेड है।
ड्राइंग पेपर के ऊपर मैंने हल्का सा प्रेशर अप्लाई करके एक ग्रिड बनाई है। अब बारी है ड्रॉ करने की। आपको स्क्वायर के हिसाब से यहाँ पर ड्रॉ करना होगा। आप चाहे तो मेरी पिछली वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें मैंने बहुत ही आसान तरीके से समझाया है, तो प्लीज़ उस वीडियो को देखना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लो, आउटलाइन कुछ इस तरीके से बन चुकी है, एकदम परफेक्ट बन चुकी है। आपको ये शेडिंग नहीं किया है इसलिए वैसे दिख रही है। शेडिंग करने के बाद बिल्कुल परफेक्ट दिखेगी। I hope कि ये वीडियो देखने के बाद आप लोग आउटलाइन बनाना सीख चुके होंगे। ऐसे ही ट्यूटोरियल मैं आगे लाता रहूँगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और आप लोगों को किस तरह का ट्यूटोरियल चाहिए वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं जल्दी किसी नई वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।